हेलो एंड वेल्कम टू ओर्लाइन एड़ा फॉर श्टडी पनिस्ट फॉर लर्निंग दोस्तों स्वागत है आप सुभी का इस वीडियो में हम बात करें बीएड वर्सेज बीटीसी मामले पर कोट की तरप से जारी किये गए नए और के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि सुभी कोट ओफ इंडिया के द्वारा दिये गए आदेश के बाद लगातार इस मामले पर अलग-अलग सुनवाईयों के दो जारी है उसी मेंसे एक सुनवाई देखने के लिए मिलती है जिसको लेकर यहां से ओर्डर जारी कर दिया गया है ओडर में क्या जानकाई दी गई वो आपके काम की भी है और मैतपूर भी तो वीडियो को आप लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा लें जिससे कि आपको रियल आथेंटिक जानकाई मिलती रही दोस्तों आपको याद होगा कि हाली में मैंने आप सभी को एक दो दिन पहले जानकाई दी थी कि उत्तर प्रदेश की प्राइमरी और यूपी टीटी में बीएड को लेकर मामले पर सुनबाई थी उत्तर प्रदेश के अंदर और उसको लेकर शॉर्ट ओर जारी हुआ था लेकिन डिटेल ओर आने का इंतजार था अब इस मामले पर डिटेल ओर जारी कर दिया गया है जिसकी जानकाई आपको नीचे मिल जाएगी इस मामले की सुनबाई हुई थी अठाय सितंबर 2030 यानि की दो दिन पहले अब इसको लेकर जो डिटेल ओर है वो जारी कर दिया गया इस याचिका को दाखिल करने वाले जो अव्यति हैं वो प्रतीक मिश्या प्लस सकील खान दोनों की तरफ से याचिका दाखिल की जाती है और यहां पर जो रेस्परेंट मिनाया जाता है वो यूनिन ओफ इंडिया को है अब इस मुद्धे पर सुनवाई में क्या हुआ वो नीचे लिखा हुआ है और इसी के आधार पर कोट की तरफ से इस आदेश को यहां पर मानते हुए यह आदेश दे दिया जाता है कि मुद्धा आज सुनवाई के लिए इस्तागित है क्योंकि यहां पर उनकी तरफ से कोई जोईंडर एफिडेविट फाइल करना है जो कि तानिया पांडे बीटी सी अभ्याथियों की वकील है जिनके माध्यम से उत्तर प्रदेश में प्राइमरी से बीएड को बाहर करने संबंदित मामले पर सुनवाई की गई थी बहस की गई थी और यूपी टीटी में भी बीएड करने वाले अभ्याथियों के रिजल्ट पर रोक लगी थी वो तानिया पांडे के माध्यम से ही की गई थी बहस अब इसी को लेकर जब हाली में सुनवाई होती है और मामला लिस्टेड होता है कोट के सामने जाता है तो तभी तानिया पांडे के माध्यम से रिक्वेस्ट की जाती है कि इस मुद्य को अभी आज के क्ले का इस मामले को और आगे बढ़ा दिया गया है अब इस मुद्दे पर सुनवाई 20 दिन बाद देखने के लिए मिलेगी उत्तर प्रिदेश में तब तक सुप्रिम कोर्ट ऑफ इंडिया में लग अलग याचिकाओं पर सुनवाई होगी तो और भी चीजें इस पस्ट हो ज